Made in America by Sam Walton and John Huey. उन्नीस सौ बानवे में जब सैम वॉल्टन का निधन हुआ तो उस समय वो दुनिया के सबसे अमीर आदमी थे। इतना पैसा होने के बावजूद भी सैम वॉल्टन ने कभी मानवता का साथ नहीं छोड़ा और उनका स्वभाव ही वही मुख्य कारण था जिसकी वजह से दुनिया के सर्वश्रेष्ठ बिजनेसमैन बनकर उभरे और उनकी कंपनी वॉलमार्ट दुनिया की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी के रूप में सामने आई। इस किताब में सैम वॉल्टन की पूरी जीवन गाथा का वर्णन है और साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि एक बड़े बिजनेस को किस तरह से एक बड़ा बनाया जा सकता है, किस तरह से और बड़ा बनाया जा सकता है। हम इस किताब के द्वारा सैम वॉल्टन के जीवन से जुड़ी सारी बातें आपको बताएँगे और आखिर किस तरह से उन्होंने एक छोटे से स्टोर को वॉलमार्ट जैसे दुनिया की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी बना दिया। इसे पढ़कर आप सीखेंगे आखिर किस तरह इंग्लैंड के एक सफर ने सैम वॉल्टन का अपने कर्मचारियों के प्रति रवैया बदल दिया। क्यों सैम वॉल्टन ने वॉल स्ट्रीट पर हुला स्कर्ट पहनकर डांस किया था। पहला सबक, डिप्रेशन में जीने के साथ साथ सैम वॉल्टन ने कठिन परिश्रम की अहमियत भी जानी। सैम वॉल्टन का जन्म 1918 में एक मिडिल क्लास परिवार में हुआ था। उनका परिवार किंगफिशर ओक्लाहोमा में रहता था। उनके परिवार ने ज्यादा समृद्ध न होने के कारण भी उनकी हर जरूरतों का ध्यान रखा। सैम वॉल्टन के पिता का नाम थॉमस था। थॉमस ने अपने परिवार का जीवन यापन करने के लिए बहुत सी अलग अलग नौकरियाँ करी और अपने आत्मसम्मान की वजह से थॉमस ने किसी भी तरह का लोन या फिर उधार ना लेने का निश्चय किया था। लेकिन बाद में सैम वॉल्टन ने खुद अपना बिजनेस शुरू करने के लिए लोन लिया। सैम वॉल्टन की मां नैन एक कर्मठ महिला थी। नैन नए नए आइडियाज के साथ कुछ ऐसे काम करती थी जिसकी वजह से परिवार के पास, उनके परिवार के पास कुछ एक्स्ट्रा पैसा आ सके। 1920 से 1930 में परिवार की स्थिति अच्छी न होने के कारण नैन ने दूध का बिजनेस शुरू किया। उन्होंने एक गाय खरीदी। गाय से दूध दुहने के बाद सैम की माँ उन्हें बोतल में पैक करती और फिर उसके बाद सैम उस दूध को ग्राहकों तक पहुंचाते थे। बचपन की इन सभी घटनाओं से सैम को आभास हो गया था कि उनको अपने जीवन लक्ष्य को पाने के लिए बहुत कड़ा परिश्रम करना पड़ेगा। अपनी माँ से प्रेरित होकर सैम ने भी काम शुरू किया। जब सैम वॉल्टन मात्र सात वर्ष के थे तब उन्होंने मैगजीन बेचने का काम शुरू किया और धीरे धीरे उनका ये कारोबार बढ़ता गया। जब तक सैम सातवीं क्लास में आए उन्होंने बाइक पर मैगजीन की डिलीवरी शुरू कर दी। पढ़ाई के साथ साथ उन्होंने काम चालू रखा और ग्रेजुएशन होने की अवस्था तक उन्होंने अपने नीचे काम करने के लिए कुछ असिस्टेंट भी रख लिए। उस समय एक साल में लगभग 5,500 डॉलर कमाने वाले सैम वॉल्टन को एक बात का एहसास हो गया था कि अगर कोई व्यक्ति मेहनत करता है तो उसको मेहनत का फल जरूर मिलता है। 27 वर्ष की उम्र में सैम वॉल्टन ने खुद बिजनेस शुरू करने का निश्चय किया। उन्होंने ये बात समझ ली थी कि अगर जीवन में अपने किए बिजनेस को सफल बनाना है तो दिल लगाकर मेहनत करनी होगी।
दूसरा सबक, सैम वॉल्टन ने सफल होने के लिए दूसरों की सिर्फ़ अच्छी बातों की नकल करना शुरू की। साल 1945, 27 साल की उम्र में सैम वॉल्टन ने अपना पहला स्टोर खोला। उन्होंने ये सब सही किया, लेकिन इसके बावजूद उनको लगता था कि वो और अच्छा कर सकते थे। सैम वॉल्टन ने फिर अपने प्रतियोगियों पर नज़र रखनी शुरू की और उनका ये पैतरा काम आ गया। उनको कुछ ऐसे नए अनोखे आइडियाज़ मिले जिसकी वजह से उनका बिज़नेस और बड़ा बन गया। कुछ आइडियाज़ तो इतने अच्छे थे कि आज भी नए नए बिजनेसमैन द्वारा इस्तेमाल किए जाते हैं। उदाहरण के तौर पर 1940 के दौर में ये बहुत ही कॉमन बात थी कि हर स्टोर पर कई सारे कैशियर बैठे हों, जिससे कि पैसों के लेन देन में आसानी हो सके। इसी बीच सैम वॉल्टन को मिनसोटा में एक स्टोर पर जाना पड़ा, जहाँ पर उन्होंने देखा कि उस स्टोर पर सिर्फ़ दो ही कैशियर मौजूद हैं, एक स्टोर के अंदर वाले रास्ते पर और एक बाहर जाने वाले रास्ते पर। वॉल्टन ने यही तकनीक अपनाई और इस तकनीक से उनको फ़ायदा भी हुआ। ऐसे में उन्होंने नोटिस किया कि उनका एक प्रतियोगी अपने स्टोर के सामान को रखने के लिए लकड़ी की अलमारी का इस्तेमाल करता है, जिससे कि सामान स्वच्छ और सुरक्षित रहता है। सैम वॉल्टन ने भी उपाय अपनाना चाहा। उन्होंने इस आइडिया को अपनाया, लेकिन अपने ढंग से। सैम वॉल्टन ने मेटल की अलमारियों का इस्तेमाल करना शुरू किया। सफल होने के बाद वॉल्टन ने दूसरे के अच्छे आइडिया को अपनाना कभी नहीं छोड़ा। एक बार एक स्टोर पर वॉल्टन ने देखा कि आखिर किस तरह से स्टोर के सारे कर्मचारी सुबह स्टोर के नाम के साथ चीयर करते हैं, जिससे कर्मचारियों का उत्साह बना रहता है। वॉल्टन ने भी आकर अपने कर्मचारियों के साथ यही तरकीब अपनाई। वॉल्टन ने इसको वॉल्टन चीयर का नाम दिया। बाद में जब सैम वॉल्टन के स्टोर के कर्मचारी प्रेसिडेंट बुश से मिलने गए तो वहाँ पर भी उन सभी ने चीयर परफॉर्मेंस किया। चीयर देखने के बाद बुश के चेहरे का उत्साह देखने लायक था। तीसरा सबक, वॉल्टन ने हमेशा ग्राहकों को पहले रखा, लेकिन विवाद के बिना नहीं। सैम वॉल्टन हमेशा चाहते थे कि उनके स्टोर पर ग्राहकों की कमी ना हो, इसीलिए जब उन्होंने अपना पहला स्टोर खोला तो वहाँ पर उन्होंने आइसक्रीम बनाने की मशीन रख ली, जिससे कि ग्राहक उनके स्टोर की तरफ़ आकर्षित हों। इसके बाद भी सैम ने कई अलग अलग प्रकार की नीतियाँ अपनाई, जिससे कि ग्राहक उनके स्टोर की तरफ़ आकर्षित रहें। एक बार सैम वॉल्टन ने देखा कि एक परिवार हर शनिवार को शहर में सामान खरीदने आता है, लेकिन उनके आते आते ज़्यादातर स्टोर बंद हो जाते हैं। उन्होंने नोटिस किया कि उनका स्टोर जिस क्षेत्र में है, वहाँ पर बाकी के स्टोर जल्दी बंद हो जाते हैं और लोग जो देर से सामान खरीदने आते हैं, उनको असुविधा होती है। इसीलिए उन्होंने अपने स्टोर को देर तक खोलना शुरू किया, जिससे जो भी कस्टमर लेट आता, उन्हें भी सुविधा मिलने लगी। इन सब नीतियों के साथ सैम वॉल्टन ने उन्नीस सौ उनहत्तर में वॉलमार्ट का अठारहवां स्टोर खोला। स्टोर देर रात तक खुलने के कारण आसपास के व्यापारियों ने शिकायत कि आपकी वजह से हमारा काफ़ी नुकसान हो जाता है। दिन के समय में कस्टमर बहुत कम आते हैं, लेकिन सैम वॉल्टन ने किसी की नहीं सुनी, वो अपने बिज़नेस को बढ़ाते गए।
सैम वॉल्टन के हिसाब से उनके इस तकनीक से कोई नुकसान नहीं था, बल्कि इससे फ़ायदा था क्योंकि वॉलमार्ट के आने से लोगों के पास ऑप्शन आ गया था कि वो आज़ादी के साथ शॉपिंग कर सकें। वॉल्टन का मानना था कि लोग अगर वॉलमार्ट को पसंद करते हैं तो इसका मतलब ये है कि उस एरिया में मौजूद बाकी स्टोर्स के मुकाबले में वॉलमार्ट लोगों को अच्छी सुविधाएँ देता है। सैम वॉल्टन का मानना था कि ग्राहकों को प्राथमिकता देने वाली स्कीम से लोकल बिज़नेस को भी फ़ायदा होगा। उदाहरण के तौर पर सैम वॉल्टन का कहना है कि अभी हाल में एक पेंट स्टोर के मालिक ने वॉलमार्ट के स्टोर पर आके उनका शुक्रिया अदा किया, क्योंकि वॉलमार्ट पर आने वाले ग्राहकों को अगर उनके मन के मुताबिक सामान नहीं मिलता था तो कर्मचारी उस ग्राहक को उस पेंट स्टोर पर भेज देते थे। इस उदाहरण से ही साबित होता है ये वॉलमार्ट अपने ग्राहकों का कितना ख्याल रखता है और इसी ग्राहक केंद्रित अप्रोच के साथ सैम वॉल्टन ने अपने बिज़नेस को आगे बढ़ाया। चौथा सबक, कंपटीशन से वॉलमार्ट को परेशानी नहीं हुई, बल्कि और बड़ा बनने में मदद मिली। सैम वॉल्टन का मानना था कि कंपटीशन से भागने के बजाय उसका इस्तेमाल करना आना चाहिए। वॉल्टन अपने विरोधियों को देखकर अपने बिज़नेस स्ट्रेटजीज प्लान करते थे। 1970 के दौरान वॉलमार्ट ने एक छोटी सी जगह पर स्टोर खोला। उस जगह पर पहले से ही के मार्ट नाम से कंपनी का स्टोर हुआ करता था। उस समय तक के मार्ट पूरे अमेरिका में लगभग 1500 स्टोर थे और वॉलमार्ट के महज 150। वॉल्टन को समझ में आ गया था कि अगर उन्हें उस जगह पर अपनी स्टोर की वैल्यू बढ़ानी है तो उन्हें बहुत कुछ अच्छी स्ट्रेटेजी की ज़रूरत होगी। वॉल्टन कुछ करते से पहले ही वहाँ के मैनेजर फिल ने अपना दिमाग लगाया और एक सेल आयोजित की। उस सेल के अंतर्गत वॉलमार्ट वहाँ के लोगों को डिटर्जेंट पर एक डॉलर की छूट दे रहा था। जब ये बात वॉलमार्ट को पता लगी तो उन्हें लगा कि बहुत घटिया आइडिया है और इससे वॉलमार्ट को ही नुकसान होगा। <laughs> लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये आइडिया बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ और इससे बहुत ही ज़्यादा लोग वॉलमार्ट की तरफ़ आकर्षित हुए। वॉल्टन का मानना था कि अगर उस जगह पर के मार्ट ना होता तो शायद वॉलमार्ट को इतना शानदार आइडिया नहीं मिलता। इसी वजह से सैम वॉल्टन का मानना था कि कंपटीशन बहुत ज़रूरी है। 1977 में लिटिल रॉक नामक स्थान पर वॉलमार्ट के स्टोर को के मार्ट के स्टोर के द्वारा बहुत ही शानदार कंपटीशन मिल रहा था। वहाँ के के मार्ट के स्टोर लोगों को बहुत ही कम दामों में वस्तुएँ दे रहा था। जब इस बात का पता वॉलमार्ट को पता चला तो उन्होंने स्टोर के मैनेजर को आदेश दिया कि वो भी कम से कम दाम में चीज़ों को लोगों तक पहुँचाए। लेकिन इसका असर ये हुआ कि उस समय टूथपेस्ट की कीमत मात्र छह सेंट तक पहुँच गई। लेकिन इतनी कम कीमत होने के बावजूद भी सैम वॉल्टन पीछे नहीं हटे। अंत में के मार्ट को ही पीछे हटना पड़ा। इस घटना के बाद से वॉलमार्ट के निर्माता सैम वॉल्टन को इस बात का भी एहसास होगा कि अगर कोई उनकी कंपटीशन में आता है तो उन्हें वस्तुओं की कीमत कम से कम करनी पड़ेगी अगर उन्हें अपने ग्राहकों को अपने साथ जोड़े रखना है तो।
पांचवा सबक। समय के साथ साथ धीरे धीरे वॉल्टन ने अपने कर्मचारियों को अपना सहयोगी बनाना शुरू किया। सैम वॉल्टन शुरू से ही अपने ग्राहकों को सबसे ऊपर रखते थे। यही वजह थी कि वॉल्टन अपने स्टोर के कर्मचारियों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते थे। सत्य ये भी था कि वॉल्टन अपने कर्मचारियों को उतना वेतन नहीं देते थे जितना कि वो सब चाहते थे। 1955 की एक घटना है। सैम वॉल्टन के एक स्टोर मैनेजर चार्ली बॉम ने वॉल्टन से कहा कि उन्होंने अपने स्टोर पर काम करने वाले कर्मचारियों के वेतन में इजाफा किया है क्योंकि वहाँ के कर्मचारी वेतन से खुश नहीं हैं। उन्होंने कहा कि कर्मचारियों का वेतन बढ़ाकर उन्होंने 50 सेंट से 75 सेंट कर दिया है। सैम वॉल्टन ने इस बात का विरोध किया और चार्ली को आदेश दिया कि वो अभी वेतन न बढ़ाएँ। वॉल्टन ने ऐसा इसीलिए किया क्योंकि जिस स्टोर से ये मांग उठ रही थी, वो स्टोर वॉल्टन के मन मुताबिक प्रॉफिट नहीं दे रहा था। काफ़ी लंबे समय बाद सैम वॉल्टन ने अपने कर्मचारियों को अनदेखा किया, लेकिन 1971 में जब वो इंग्लैंड जाके वहाँ से वापस लौटे तो अपने कर्मचारियों के प्रति उनका नज़रिया बिल्कुल बदल गया। अपने इंग्लैंड के सफ़र के दौरान सैम वॉल्टन ने वहाँ एक स्टोर विज़िट किया। वहाँ पर उन्होंने देखा कि उस स्टोर के सभी कर्मचारियों को एसोसिएट के तौर पर रखा गया है। ये बात सैम वॉल्टन को बहुत पसंद आई और वापस आकर उन्होंने अपने वॉलमार्ट के स्टोर पर भी यही नीति अपनाई। इसके साथ साथ उन्होंने अपने साथ काम करने वाले एसोसिएट के साथ प्रॉफिट शेयरिंग का काम भी। छठा सबक। वॉल्टन को अपनी सफलता सेलिब्रेट करना आता था, साथ ही साथ वो ये भी जानते थे कि अपनी फेलियर से किस तरह सीख लेनी चाहिए। सैम वॉल्टन ने अपनी रफ्तार कभी कम नहीं की। उन्हें जितनी सक्सेस मिलती गई, वो उतनी तेज रफ्तार से अपने बिज़नेस की गति को बढ़ाते गए। हालाँकि उन्होंने ये भी माना कि रफ्तार बनाए रखने के चक्कर में उनसे कुछ गलतियाँ भी अवश्य हुई हैं। ऐसी ही एक गलती से उनको उनकी कंपनी से भी हाथ धोना पड़ सकता था। उन्नीस सौ चौहत्तर की बात है। वॉलमार्ट बहुत अच्छा बिज़नेस कर रही थी। उस समय वॉल्टन ने सोचा कि अब क्यों ना रिटायरमेंट ले लिया जाए। उस समय वॉलमार्ट में दो प्रेसिडेंट हुआ करते थे, रॉन मेयर और रोनाल्डो अरेंट। सैम वॉल्टन ने रॉन मेयर को प्रेसिडेंट बनाने की राय सबके सामने रखी और खुद रिटायरमेंट ले लिया। ये बात फेरोल्ड और उनके समर्थकों को बिल्कुल पसंद नहीं आई। इसका रिज़ल्ट ये हुआ कि कंपनी के अंदर ही दो दल बन गए, एक रॉन मेयर का और दूसरा फेरोल्ड का। दो साल बीत गए। जब सैम वॉल्टन को एहसास हुआ कि कंपनी में जो हो रहा है वो ठीक नहीं हो रहा है तो उन्होंने निश्चय किया कि वो रिटायरमेंट से वापस आएँगे। इस घटना को सैटरडे मस्कैरे के नाम से भी जाना जाता है। इस घटना के बाद मेयर और उसके साथियों ने वॉलमार्ट को छोड़ दिया, जिससे कि वॉलमार्ट को काफ़ी नुकसान सहना पड़ा। सैम वॉल्टन को लगा कि अब उनकी मेहनत से बनाई कंपनी डूब जाएगी, लेकिन इस विपत्ति की परिस्थितियों में भी वो डटे रहे। उन्होंने जल्द से जल्द नए मैनेजर और कर्मचारियों को नियुक्त किया। रॉन मेयर की जगह उन्होंने अपने पुराने दोस्त डेविड ग्लास को नियुक्त किया। डेविड ग्लास बहुत ही टैलेंटेड थे। उन्होंने बहुत जल्दी कंपनी को उसी पहली पोजीशन पर ला दिया, पहले वाली पोजीशन पर ला दिया। आठ साल के बाद वो हुआ जिसकी कभी भी सैम वॉल्टन ने कल्पना नहीं की थी। उन्नीस में वॉलमार्ट एक बड़े माइलस्टोन पर पहुँच गया। एक बार सैम वॉल्टन ने अपने वाइस प्रेसिडेंट डेविड ग्लास के साथ शर्त भी लगा ली थी कि वॉलमार्ट कभी भी इस माइलस्टोन पर नहीं पहुँच पाएगा। लेकिन ऐसा हुआ और सैम वॉल्टन शर्त हार गए। शर्त हारने के तौर पर सैम वॉल्टन को हवाइना ड्रेस पहनकर वॉल स्ट्रीट पर जाना पड़ा और उकुलेले प्लेयर्स के साथ हूला डांस करना पड़ा। पूरा प्रेस इस बात को जानकर हैरान था कि आखिर इतनी बड़ी कंपनी के मालिक ये बेहुदा काम करेगा या नहीं। लेकिन सैम वॉल्टन का कहना था कि ये वॉलमार्ट की फिलोसफी है, उसको पता है कि कब काम करना है और कब सेलिब्रेट। सातवां सबक, वॉल्टन ने यह भी जाना कि कमाए हुए धन से समाज के लिए कुछ करना आवश्यक है। सैम वॉल्टन के बहुत सारे विरोधी थे। सबका मानना था कि सैम वॉल्टन इतना कमाने के बावजूद भी कुछ भी चैरिटी नहीं करते थे, लेकिन ऐसा नहीं था। सैम वॉल्टन शुरू सैम वॉल्टन शुरू से ही एजुकेशन के पक्षधारी थे। उनका मानना था कि एजुकेशन के साथ किसी भी देश का विकास हो सकता है। उनका मानना था कि अमेरिका का आने वाला भविष्य तभी अच्छा होगा जब वहाँ के लोगों को अच्छी शिक्षा प्राप्त होगी। इसी वजह से वॉलमार्ट परिवार ने वॉलमार्ट के सहयोगियों के बच्चों का 70 प्रतिशत तक की स्कॉलरशिप प्रदान की, जिससे वो सभी अच्छे विश्वविद्यालय में पढ़ सकें। न सिर्फ़ अमेरिका में, बल्कि वॉलमार्ट ने अमेरिका के बच्चों को अन्य देशों की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में पढ़ने के लिए भेजा। सैम वॉल्टन का मानना था कि जब ये सभी बच्चे पढ़ लिख जाएँगे तो वापस आकर वो सभी अमेरिका की गिरती हुई अर्थव्यवस्था को सुधारेंगे। वॉल्टन का मानना था कि वॉलमार्ट भी दान का एक स्वरूप है। उनका ये मानना था कि वॉलमार्ट, जो कि ग्राहकों को प्राथमिकता देने वाली नीति है, उससे ग्राहकों को बहुत फ़ायदा होता है। वॉलमार्ट का कहना था कि वॉलमार्ट के सस्ते दामों में वस्तुओं को बेचने से ग्राहक साल भर बहुत सारे पैसे बचा लेते हैं। उन्नीस सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ बानवे के बीच 10 साल में जहाँ वॉलमार्ट ने 130 बिलियन के प्रोडक्ट बेचे तो वहीं ग्राहकों ने वॉलमार्ट से सामान लेने के दौरान 13 बिलियन बचाए भी। इन बचाए पैसों से वॉलमार्ट के ग्राहकों की जीवनचर्या भी सुधरी। कुल मिलाकर सैम वॉल्टन ने एक छोटे से स्टोर को दुनिया का सबसे बड़ा रिटेल स्टोर बनाया। उनकी इस किताब के ज़रिए हमें ये भी पता चला कि किस तरह से ग्राहकों को प्राथमिकता देने से बिज़नेस बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। सैम वॉल्टन से हमें ये भी सीखने को मिलता है कि कभी भी कंपटीशन से दूर नहीं भागना चाहिए, बल्कि उसका सामना करना चाहिए। ग्राहकों के साथ साथ कर्मचारियों का ध्यान रखना भी अति आवश्यक है। क्या करें? अपने विरोधी की पूर्णतः जाँच आवश्यक है। वॉल्टन ने अपनी कंपटीशन को, कॉम्पिटिटर को पहचान कर उसका डटकर सामना किया। वॉल्टन अपने विरोधियों की हर नीति पर पैनी नज़र रखते थे। उनका मानना था कि वस्तुओं के दाम गिर जाएँ, लेकिन कभी भी ग्राहक का विश्वास नहीं खोना चाहिए।